हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका talk with Abdul YouTube channel पर। और आज की जो जॉब अपडेट है वो Accenture की तरफ से होने वाली है। यहाँ पे जो है एनी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है, यानी आप में से जो है काफ़ी सारे फ्रेशर्स यहाँ पे एलिजिबल हो सकते हो। तो भाई वीडियो में एंड तक बने रहना। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को शुरू करते हैं और समझते हैं कि क्या अपडेट है, अप्लाई कैसे करना है, पूरी प्रोसेस क्या रहने वाली है। इसी के साथ इस वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे मैं अगर पोस्ट की बात करूँ तो कस्टमर सर्विस एसोसिएट की पोस्ट है और जॉब लोकेशन जो है यहाँ पे मुंबई रहने वाला है। और इसी के साथ साथ अगर हम क्वालिफिकेशन की तरफ बढ़े तो यहाँ पे जो है कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है। अगर आपने किसी भी फील्ड से ग्रेजुएशन किया है तो आप यहाँ पे जो है अप्लाई कर सकते हो। इसी के नीचे और एक चीज़ दी हुई है कि ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस जो है जीरो टू वन ईयर्स है, यानी अगर आप फ्रेशर हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हो और अगर आपके पास एक साल से कम का एक्सपीरियंस है तो भी आप यहाँ पे जो है अप्लाई कर सकते हो। अब यहाँ पे आप जैसे ही थोड़ा सा स्क्रोल करोगे तो यहाँ पे जो है एक सेक्शन दिया हुआ है what you would do. यहाँ पे जो है आपको काम क्या करना होगा। अगर मैं आपको इन शॉर्ट में बताऊँ तो यहाँ पे जो है आप एक कस्टमर एग्जीक्यूटिव या फिर एक जो कस्टमर सपोर्ट का जो पर्सन होता है उसी तरह आपको यहाँ पे काम करना होगा। जो भी क्वेरीज है उनको सॉल्व करना होगा, जो भी कंप्लेंट्स है उनको सुनना होगा और अगर कोई प्रॉब्लम फेस कर रहा है तो उसका जो है आपको सॉल्यूशन लेकर आना होगा। तो ये सब काम जो है आपको यहाँ पे करना होगा। और जैसे आप थोड़ा सा और नोटिफिकेशन को स्क्रोल करोगे तो यहाँ पे जो है रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज का और एक सेक्शन दिया हुआ है। यहाँ पे जो है चार पॉइंट्स बताया गया है, मैं आपको इसकी एक शॉर्ट समरी दे देता हूँ। यहाँ पे जो है आपको रूटीन प्रॉब्लम सॉल्व करनी होगी, जो जनरल गाइडलाइंस है उसको रिफर करके। सेकंड पॉइंट में इन्होंने बताया कि आपका जो प्राइमरी इंटरेक्शन होगा वो आपकी टीम के साथ होगा और जो आपका डायरेक्ट सुपरवाइजर है उसके साथ आपका इंटरेक्शन होगा। और इसी के साथ साथ इन्होंने कहा है कि आपके जो टास्क है उसके डिटेल इंस्ट्रक्शंस आपको दिए जाएंगे। लास्ट पॉइंट में यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है कि भाई आपको जो है रोटेशनल शिफ्ट्स में काम करना होगा, तो आप उसके लिए फ्लेक्सिबल या फिर तैयार होने चाहिए। इसके बाद अगर आप और थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे जो है क्वालिफिकेशन का सेक्शन दिया हुआ है, जहाँ पे एनी ग्रेजुएशन बताया गया है, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है। यहाँ पे अगर हम सैलरी की बात करें तो भाई यहाँ पे सैलरी कहीं पे भी मेंशन नहीं है, लेकिन अगर हम एक्सटर्नल सोर्सेज से देखें और थोड़ा बहुत रिसर्च करें तो यहाँ पे जो है आप ट्वेंटी टू ट्वेंटी टू थाउजेंड के बीच में एक्सपेक्ट कर सकते हो। अब सैलरीज जो है प्राइवेट कंपनीज में डिपेंड करती है आपके ऊपर भी कि आपके पास जो है पर्सनल स्किल्स क्या है, आप नेगोशिएट किस तरह से करते हो और काफ़ी सारे फैक्टर्स होते हैं। तो भाई सैलरी के बारे में तो मैंने आपको बता दिया। और सिलेक्शन प्रोसेस की अगर हम बात करें तो भाई यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस कहीं पे भी मेंशन नहीं है, लेकिन आप एक ऑनलाइन इंटरव्यू ही एक्सपेक्ट यहाँ पे कर सकते हो। अब जैसे ही यहाँ पे आप अप्लाई now पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे जो है Accenture का पेज ओपन होगा, जहाँ पे जो है आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करके स्टार्ट एप्लीकेशन पर क्लिक करना है। यहाँ पे जो है आपको बेसिक अपना ईमेल एड्रेस और जो प्रोफाइल बनानी होगी बेसिक वो डिटेल्स आपको डालनी होगी, जैसे नेम हो गया, लास्ट नेम, कंट्री, ये सब करके आपको जो है अपनी प्रोफाइल बनानी होगी। अब जैसे ही प्रोफाइल बन जाएगी उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म खुलेगा।
एंड उसके बाद जो है आपको एप्लीकेशन फॉर्म में सारी डिटेल्स डालनी होगी एंड then यहाँ पे जो है आप अप्लाई कर पाओगे। तो ये थी भाई आज के Accenture की तरफ से जॉब अपडेट। उम्मीद करता हूँ आपको अपडेट पसंद आई होगी और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि हम डेली आपके लिए छः बजे नई नई जॉब अपडेट्स लेकर आते हैं। तो इसी के साथ डिस्क्रिप्शन में आपको डिटेल आर्टिकल की लिंक मिल जाएगी, जहाँ पे जो है आपको ऑफिशियल Job Notification और अप्लाई नाउ दोनों की लिंक मिल जाएगी। तो इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।